तो अभी unit vector के बारे में समझाता हूं मैं आपको, unit vector क्या होता है, ठीक है ना। ध्यान से देखना, मैंने क्या कहा था कि एक ऐसा वेक्टर जो बेसिकली डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करे जिसका मैग्नीट्यूड वन होता हो। यानी आप देखो इसका मैग्नीट्यूड क्या है, वन, और ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन को। याद होगा आपको, अगर मैं कहूं R vector is A vector plus B vector, दो वेक्टर का अगर मैं कहूं रिजल्टेंट है, तो आप पता है क्या कहोगे, आप कहोगे सर इसका रिजल्टेंट का जो मैग्नीट्यूड होगा that is going to be A square plus B square plus two A B cos theta. मैंने कहा ये भी बात सही है। अब अगर मैं कहता हूं कि ये आर वेक्टर है यहां से यहां तक कुछ भी है, अभी आर वेक्टर तो क्या ही हो सकता है, टू एक्सेस में अगर आप देखोगे तो आई और जे, और थ्री में देखोगे तो आई जे के, तो आर वेक्टर आपका two i cap plus four j cap, ऐसा कुछ हो गया मान लेते हैं, ऐसा कुछ भी हो गया। तो पहले तो unit vector का आप फॉर्मूला लिख लीजिए, इसका unit vector, इसका unit vector क्या होगा, that is going to be R cap. और unit vector का कोई भी जो फॉर्मूला होगा that will be उस वेक्टर को ऊपर लिखोगे और नीचे उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, नीचे क्या करोगे, उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड। लाइक ऊपर वो वेक्टर आ गया, नीचे उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड आ गया। आप एक बात बताइए, वेक्टर तो सेम का सेम आ जाएगा, two i cap plus four j cap. अब इस वाले वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा, ये क्या है, A vector plus B vector है। सो इस आर वेक्टर के मैग्नीट्यूड को मैं क्या लिख सकता हूं, अंडर रूट ऑफ ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, प्लस बी का स्क्वायर मतलब फोर का square, plus two into A into B. अब इन दोनों के बीच में कितना डिग्री एंगल है, आई और J, I is x axis, J is Y axis, 90 degree. दोनों के बीच में कितना डिग्री एंगल है, 90, सो कॉस 90। अभी कॉस 90 तो जीरो हो गया, तो आप क्या कहोगे सर, अंडर रूट ऑफ टू का स्क्वायर फोर और फोर का स्क्वायर 16, सो रूट ऑफ 20 या टू रूट फाइव, या आप कह सकते हो two by two root five i cap plus four by two root five j cap. अब टू से टू काट दो, आप कह सकते हो i cap by root five plus, या ऐसा कर दो कि इसका जो रिजल्टेंट होगा वो होगा आई कैप की डायरेक्शन में वन बाई रूट फाइव और जे कैप की डायरेक्शन में टू बाई रूट फाइव।
ये है आपका unit vector. Unit vector क्या होता है? अब सर ये तो आपने आई कैप जे कैप बोला, अगर मान लेते हैं किसी ने हमें ऐसा दे दिया तो like R vector is A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, तब क्या होगा? कुछ नहीं उस केस में, उसका जो मैग्नीट्यूड होगा that is going to be A one का स्क्वायर प्लस ए टू का स्क्वायर प्लस ए थ्री का स्क्वायर। सर ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा आई जे में भी 90 डिग्री है, जे के में भी 90 डिग्री है। या मैं कुछ ऐसा कर लूंगा कि दो वेक्टर का सम करूंगा, उसका रिजल्टेंट लिया, फिर उसका तीसरे के साथ ऐसा करके, तो इनका ये एक जनरल बेसिक फॉर्मूला निकाल के मैंने आप लोगों को दे दिया। तो अगर कोई भी आपके पास वेक्टर आए I cap plus J cap, तो उसका magnitude under root A square plus B square, I cap plus J cap plus K cap, उसका magnitude under root I square plus B, मतलब A square plus B square plus C square. कुछ इस तरीके से आपका होगा unit vector. I hope this is clear to you all.